So hello students, welcome back to my YouTube channel S B study classes nine three three five पर। तो स्टूडेंट आज हम लोग बात करेंगे क्लास ट्वेल्थ फिजिक्स को लेकर। Class twelfth physics, class twelfth physics first book, जो हमारी बुक का फर्स्ट पार्ट है। कौन सा पार्ट? पार्ट जो फर्स्ट है उसी का एक चैप्टर है, उसी चैप्टर के एक टॉपिक है। क्या टॉपिक है? आवेशों के पुनर्वितरण से। आवेशों का अगर हम पुनर्वितरण कर देते हैं तो उनके उससे क्या होता है, एक उभयनिष्ठ विभव स्थापित होता है। उसी के लिए हम क्या करेंगे, उसके सूत्र का निगमन करेंगे। और ये जो हमारा टॉपिक है ये आपके बोर्ड एग्जाम के अंदर पाँच मार्क्स का आता है बच्चों। कितने बच्चों मार्क्स का आता है? पाँच मार्क्स का। और अगर हम इस अनसॉल्व पेपर अगर आप उठा के देखेंगे, प्रीवियस ईयर पेपर उठा के देखेंगे, तो ऐसा क्वेश्चन है छः से सात बार आया हुआ है। एक क्वेश्चन हमारा जो डेरिवेशन है बोर्ड एग्जाम के अंदर आता है और ऐसा वैसा नहीं बहुत ज़्यादा आता है, तो इसीलिए इस डेरिवेशन को आपको समझना बहुत ही अनिवार्य है। लेकिन आपको वीडियो शुरू से लेकर अंत तक देख लेना है। अगर आपने अभी तक फिजिक्स में कुछ नहीं समझा है तो भी आपको ए डेरिवेशन जो है समझ में आ जाएगा। इस डेरिवेशन को हल करने से पहले आपको एक सूत्र क्या पता होगा या नहीं पता है। सी इक्वल टू एक सूत्र आपको पता होना चाहिए, क्यू अपॉन बी। पता है या नहीं पता है आप हमें बताएं। C equal to Q upon V. और अगर इसी सूत्र को हम सही करके लिखें, देखिए अगर हम इसके बटे में वन मान लें तो करनी कर इधर से तिरछा गुणा करिए, इसकी इसके साथ, इसकी इसके साथ, तो क्यू इक्वल टू क्या आ जाएगा, सी वी हो जाएगा। ये सूत्र आपको पता है या नहीं पता है? ये सूत्र बच्चों आपको इस चैप्टर के जितने भी मैंने डेरिवेशन कराए हैं, लगभग तीन से चार डेरिवेशन इसके पीछे करा चुका हूं, उन सभी में C equal to Q upon V या Q equal to C V. अगर हम मान लीजिए क्यू क्यू वन करते हैं तो हमारा सी वन बी वन होता है, कहीं पर बी जो है वो नहीं चेंज होता है। लेकिन अगर हम क्यू वन करते हैं तो सी वन बी वन, और अगर क्यू टू करते हैं अगर हम यहाँ पर तो सी टू और बी टू आता है। इसी सूत्र से रिलेटेड हम इस चैप्टर के अंदर इस डेरिवेशन में हम इसी सूत्र पर लेकर हम पूरा डेरिवेशन को सॉल्व करेंगे बच्चों। तो इसीलिए आपको अपने कॉन्सेंट्रेशन का लेवल बढ़ा लेना है, आराम से समझ लेना है, कोई डिसेक्शन नहीं होना चाहिए। देखिए ये हमने इसमें क्या करना है, आवेशों के चाल, आवेशों के पुनर्वितरण से उभयनिष्ठ विभव के लिए सूत्र, यानी कि हमारे पास दो आवेश हैं, यहाँ पर एक तार है, एक यहाँ पर है। इनको मैंने क्या किया, एक वैद्युत स्रोत है, एक तरीके से बैटरी है। इस पर मान लिया हमारा क्यू प्लस क्यू आवेश क्यू वन है और इस पर हमारा क्यू टू आवेश है। ये तार हैं बच्चों, इनको आप कोई दो पॉइंट हैं, इनको आप ऐसे, और इन पे के बीच जो विभव है वो बी वन है और इसके, इसके बीच सॉरी उल्टा कर दिया बच्चों थोड़ी, इधर रहेगा क्यू वन और इधर रहेगा Q two, Q one Q two, और इधर विभव बी वन रहेगा और इधर विभव रहेगा बी टू, ठीक है। इधर विभव बी वन है और इधर विभव क्या है, बी टू है। अगर हम यहाँ पर धारिता सी वन इधर होगी तो धारिता सी टू इधर होगी। अगर हम इनका आवेश निकालेंगे, इस तार पर आवेश निकालेंगे तो कितना आएगा, क्यू वन इक्वल टू क्या आ जाएगा, सी वन और बी वन आ जाएगा। अगर इस तार पर निकालेंगे तो Q two equal to C two, C two और बी टू आ जाएगा।
आ जाएगा नहीं। अगर कुल आवेश की अगर हम बात करेंगे इस पर कुल कितना आवेश है तो वो हो जाएगा क्यू, और क्यू अगर हमें निकालना है तो हम क्या करेंगे, Q one plus Q two, इनको जोड़ देंगे, हमारे पास कुल आवेश आएगा। अगर हमें कुल धारिता निकालनी है तो सी इक्वल टू क्या हो जाएगा, C one plus C two. अगर हमें कुल धारिता निकालनी है तो कुल धारिता भी आ जाएगी। तो इसी प्रकार से इन्हें एक दो सूत्रों को हम यूज करके इसके अंदर इसको सॉल्व करेंगे। पहले इसकी मैं चित्र आपको अच्छा दिखा देता हूँ और कुछ डेरिवेशन आप पढ़ लीजिए। देखिए क्या लिखा हुआ है, माना दो चालक आवेश, चालक आवेश Q1 व Q2 है, Q1 व Q2 तथा जिनकी धारिताएं C1 व C2 हैं तथा उन पर उत्पन्न विभव जो है B1 व B2 है, इनको एक तार द्वारा जोड़े गए। एक तार जो है वैद्युत तार है, इसके द्वारा इनको क्या किया गया हमने बच्चों जोड़ दिया है, इन तारों के द्वारा हमने इसको जोड़ दिया गया। अब देखिए क्या कह रहा है, पुनर्वितरण से पहले चालक पर आवेश क्रमशः। देखिए पुनर्वितरण से पहले चालक पर आवेश क्या था, Q one is equal to C one B था, Q two is equal to C two B थे। देखिए Q one is equal to क्या हो जाएगा, सी वन बी वन, इसको मान लीजिए इक्वेशन नंबर वन, और Q two is equal to क्या हो जाएगा, सी टू बी टू, इसको मान लीजिए इक्वेशन नंबर टू। ठीक है, दो समीकरण हमारे पास आ चुकी हैं। अब देखिए क्या कह रहा है, क्यू वन क्यू टू मान लिया। अब हम क्या करेंगे, इन आवेशों के बीच यदि दोनों चालकों के बीच उभयनिष्ठ विभव में क्या करना है, निकालना है। हमें क्या निकालना है, इनके पुनर्वितरण से दोनों चालकों के बीच क्या निकालना था बच्चों, उभयनिष्ठ विभव निकालना है। तो क्या करेंगे, आवेशों के पुनर्वितरण के बाद, अब हमने क्या किया, अभी हमने वो आवेशों के पुनर्वितरण से पहले के आवेश की बात की थी। अब हम बाद में क्या करेंगे, यदि दोनों चालकों पर विभव क्या कर दें हम समान, यदि इन दो चालक हैं उनमें क्या हो जाए, विभव जो है वो क्या हो जाए कांस्टेंट, यानी कि विभव हो जाए बी। तो विभव अगर हमें कुल हो गया विभव, अगर विभव जो हमारा समान हो गया, उभयनिष्ठ विभव हो गया, तो हम क्या करेंगे, हमारे पास एक सूत्र होता है विभव, औसत विभव या उभयनिष्ठ विभव निकालने के लिए, कुल आवेश अपॉन कुल धारिता, कुल आवेश बटे कुल धारिता। अब हमें पता है कुल आवेश हमने क्या निकाला, कुल आवेश क्या है, क्यू वन और क्यू टू है। हमें आवेश कुल पता है कितना होता है बच्चों, क्यू वन होता है, कुल आवेश हमारा क्या है, Q one plus Q two. अगर धारिता की बात करें सी वन है प्लस सी टू है, तो ये किसके equal to, B equal to C one B one Q one Q two है। अब हमें क्या आ गया, यहाँ पर आ गया एक कुल आवेश बटे कुल धारिता आ गई। अब बाई चांस अब हमें यहाँ पर ये सूत्र आ गया, अब इतना भी सूत्र अगर आपको आ गया तो आगे आ जाएगा। अब हम क्या करेंगे, क्यू वन और क्यू टू के जो मान दिए गए समीकरण एक और समीकरण दो, इनको मान रख देंगे। क्या लिखेंगे, क्यू वन व क्यू टू के मान रखने पर बच्चों क्या करेंगे, हम क्यू वन और क्यू टू के मान रखेंगे, तो उभयनिष्ठ विभव, उभयनिष्ठ विभव B equal to क्या हो जाएगा, क्यू वन का मान कितना है सी वन, क्यू वन का मान कितना है C one B one plus Q two का मान कितना है सी टू बी टू, ये मान दिया, क्यू वन का मान ए दिया है, सी टू, क्यू टू का मान ए दिया, अपॉन में क्या आ जाएगा C one plus C two, धारिताएँ का मान तो दिया नहीं, तो हमारे पास क्या आ गया सूत्र देखो फाइनली क्या आ गया, C one B one plus C two B two divide by C one plus C two, ये किसके equal to B equal to आ गया। बच्चों यही हमारा इस सूत्र का आंसर है, यही उभयनिष्ठ विभव आएंगे पुनर्वितरण के से, यानी कि आवेशों के पुनर्वितरण से उभयनिष्ठ विभव का जो सूत्र आएगा ये आ जाएगा B equal to C one plus C one B one plus C two B two divide by C one plus C two. अब एक बार और समझ लीजिए ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो जाए। देखिए बच्चों हम क्या पढ़ रहे थे, आवेशों के पुनर्वितरण से उभयनिष्ठ विभव के लिए सूत्र स्थापित करना। हमने सूत्र को स्थापित करने के लिए हम क्या करेंगे, हम दो कोई चालक तार लेंगे, जो एक पर आवेश क्यू वन होगा, आवेश क्यू टू होगा, आवेश सी वन, सी वन धारिता होगी, बी वन धारिता, सी वन धारिता होगी, सी टू धारिता होगी, बी वन धारिता होगी और बी टू धारिता होगी, क्योंकि उभयनिष्ठ विभव हम तभी निकाल सकते हैं जब दो की तुलना करेंगे। अब हमने क्या किया, प्रत्येक आवेश चा-, चालक आवेश का आवेश क्यू वन व क्यू टू है, जिनकी धारिताएं सी वन है और सी टू है तथा विभव बी वन व बी टू है। अब हम क्या करेंगे, इनको इनमें क्या करेंगे, इनके इसमें एक तार से उन्हें एक जोड़ा गया, एक तार से जोड़ा गया। तो एक बात हम बात कर लेंगे, इनको पुनर्वितरण से पहले चालकों पर आवेश क्या था और फिर बात कर लेंगे पुनर्वितरण से बाद में चा-, चालक पर, चालक पर आवेश कितना है और इनका दोनों का अनुपात निकाल के हम क्या करेंगे, उभयनिष्ठ विभव निकाल देंगे। पहले हमने बात की पुनर्वितरण से पहले चालक पर आवेश जो है वो क्रमशः कितना है, क्यू वन चालक पर क्या है, Q one C one, C one B one आवेश है और क्यू टू चालक पर सी टू बी टू आवेश है, हमें इतना पता है। अब हम क्या करेंगे, अब आवेश के पुनर्वितरण के बाद में, यानी कि आवेशों का हमने पुनर्वितरण कर दिया, उसके बाद में ये दोनों चालकों पर विभव क्या हो गया, समान। अब अगर इन मान लिया हमने इन दो चालक जो हैं इन पर विभव जो है वो समान है, यानी कि विभव क्या हमारा है, विभव हमारा टोटल बी आ गया, ना कि बी वन है और ना ही बी टू है, इनकी जगह पर हमारा क्या आ गया, बी आ गया, ठीक है। उभयनिष्ठ विभव क्या आ गया, बी। अगर हमें उभयनिष्ठ विभव कुल विभव जो बी आ गया तो हम कुल आवेश भी लेंगे और कुल धारिता भी लेंगे, क्योंकि हमें सूत्र पड़ा पता है क्या होता है, B equal to Q upon C, हमें सूत्र पता है। अगर आवेश कुल लेंगे, विभव कुल लेंगे तो कुल धारिता भी लेनी पड़ेगी और कुल आवेश भी लेना पड़ेगा, ठीक है। तो हमने क्या लिया, और कुल आवेश हमें पता है क्यू वन और क्यू टू दो आवेश हैं और धारिताएं सी वन व सी टू हैं, उन्हीं के बारे में हमने लिख दिया। अब हम क्या करेंगे, हमें पता है कि क्यू वन व क्यू टू के मान रख देंगे, क्यू वन क्यू टू को मान हमारे ये ऊपर है, देखिए Q one equal to C one B one और Q two equal to C two B two. अब हम क्या करेंगे, उभयनिष्ठ विभव निकालने के लिए B equal to C one B C one B one plus C two B two upon C one plus C two. ये दो हमने क्या किए, इनके मान रख दिए समीकरण में। ये हमारे एक पास का एक प्रकार का हमारे पास एक पूरा सूत्र आ गया। उभयनिष्ठ विभव अगर हमें निकालना हो तो हम C one B one plus C two B two plus divided by C one plus C two, यही हमारा इसका आंसर हो जाएगा। और इसी तरीके से आपको अपनी नोटबुक में नोट कर लेना है और अच्छे से समझ लेना है। अगर आपको एक बार में नहीं समझ में आया, क्योंकि बच्चों एक जो जो फिजिक्स है एक थोड़ी कॉन्सेप्ट यानी कि यानी कि थ्योरेटिकल सब्जेक्ट है, क्योंकि यहाँ पर आपको हर चीज़ एक, एक बहुत ही बारीक से समझनी पड़ती है। लेकिन मैंने आपको एक जो सूत्र आज बताए हैं, इन सूत्रों को आपको याद कर लेना है। कौन सा सूत्र बताया हमने, एक एक हमने बताया C is equal to Q upon B, C is equal to Q upon B. इसी को हम बी is equal to क्या लिख सकते हैं, क्यू अपॉन सी लिख सकते हैं। अगर हमें क्यू दिया है तो हम सी भी इसको लिख सकते हैं, ठीक है। इसी प्रकार से यही इसके दो से तीन सूत्र इससे बनते हैं, आप इन्हीं को याद कर लेना। इन्हीं को याद करने से, क्योंकि इस चैप्टर के जो भी न्यूमेरिकल आ रहे हैं, जो भी हम डेरिवेशन करा रहे हैं, वो इन्हीं पे लगभग लग रहे हैं। तो अगर हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम आपको क्या करेंगे, इसके कुछ न्यूमेरिकल्स करा देंगे, क्योंकि न्यूमेरिकल बच्चों करना आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और कुछ न्यूमेरिकल हम आपको होमवर्क दे देंगे जिनकी आप प्रैक्टिस करके अच्छे से नंबर ला सकते हो, बोर्ड एग्जाम के अंदर आप भी टॉपर बन सकते हो। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना, अगर चैनल पर नए विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। I hope हम मिलेंगे एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।